वाह, क्या बर्थडे था। और सच में ऐसे हालात में बर्थडे के गुब्बारे नहीं फटते, कुछ और ही फट रही होती है। नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में बात करने वाला हूँ Chintu Ka Birthday मूवी के बारे में, जिसे जी फाइव पर रिलीज किया गया है। इसे डायरेक्ट किया देवांशु कुमार और सत्यांशु सिंह ने, और राइट भी इन दोनों ने किया। ओए टीटू, जरा एक बार पता करिए ये दोनों भाई हैं क्या? लास्ट में इन दोनों के सुसु आ रहे हैं। इसमें कास्ट है विनय पाठक, Tillotama Shome, Seema Bhargava, Vedant Chibber, Bisha Chaturvedi और बाकी अन्य कलाकार। अब कहानी की बात करते हैं। एक परिवार है, मदन तिवारी, उनकी पत्नी सुधा तिवारी, उनके दो बच्चे, एक Chintu छः साल का और एक बेटी है लक्ष्मी, और उनकी उन दोनों बच्चों की एक नानी। अगर इस पूरी मूवी की मैं कहानी सिर्फ और सिर्फ एक लाइन में बताना चाहूँ तो यही होगी कि ये पूरा परिवार मिलकर अपने परिवार के सबसे छोटे सदस्य यानी Chintu का छठा जन्मदिन बनाना चाहते हैं। बस इतनी सी कहानी है और वो इराक में बना रहे हैं। तो ये फैमिली इराक कैसे गई इसको बता देता हूँ। मदन तिवारी भारत में एक वाटर प्योरीफाई की कंपनी में काम करते हैं एज ए सेल्समैन। कंपनी अच्छी चल रही है तो इसके बॉस को पता चलता है कि इराक में पानी की बहुत ज़्यादा किल्लत है, वहाँ पर वाटर प्योरीफाई बहुत अच्छे से चलेगा, तो वो मदन को इराक भेज देता है। खैर जब मदन इराक में जाता है तब सद्दाम हुसैन का वहाँ पे राज होता है, डिक्टेटर होता है वहाँ पे, उन उसकी सब वहाँ पे चल रही होती है। उस वक्त मदन तिवारी का जो काम है वहाँ पे बहुत अच्छा चल रहा है, अच्छा खासा रुपया वो कमा रहा है। फिर वो मदन तिवारी अपने बॉस को कहता है कि उसके परिवार को भी इराक में भेज दे ताकि अब वो वहाँ पे रह सकें, क्योंकि यहाँ पे अच्छा खासा रुपया मिल रहा है। और साथ में अपनी सास को भी बुला लेता है। एक मिनट, एट्टी टू, ये, ये चेक कर यार, स्क्रिप्ट में है क्या? कौन अपनी सास को बुलाता है यार? तो अब सद्दाम हुसैन को मारने के लिए अमेरिका इराक में हमला कर देता है। सद्दाम हुसैन के मरने के बाद, इराक में हमला करने के बाद सारी चीज़ें एकदम चेंज हो जाती हैं। तब जितने भी भारतीय होते हैं वो भारत आने के लिए होड़ लग जाती है कि वो बाहर जाना चाहते हैं। तो मदन तिवारी भी उनमें से होता है। वो पहुंचता है इंडियन एम्बेसी, तो उनको कहता है कि मुझे बाहर जाना है। तब उसका पासपोर्ट निकलता है नेपाल का। केवल उसका ही नहीं, उसके पूरे परिवार का पासपोर्ट जो है वो नेपाल से बना हुआ है। अभी क्या चेक नहीं किया था भारत से निकलने से पहले उनका पासपोर्ट नेपाल का या भारत का? माना कि तुम शरीफ हो बट वो तो नहीं होना यार, कम से कम चेक तो कर लेते। तो अब मदन का पूरा परिवार फंस चुका होता है इराक में। अब यही होगा यार अगर तुम पासपोर्ट चेक नहीं करोगे तो। ये पूरा परिवार अपने Chintu यानी अपने बेटे सबसे छोटे सदस्य Chintu का जन्मदिन काफ़ी टाइम से बनाना चाहते हैं, उसका बर्थडे बन ही नहीं पा रहा। एक साल पहले भी ऐसा हुआ था कि Chintu का बर्थडे कैंसिल हो गया था कुछ रीज़न से, और इस बार भी ऐसा ही होता है कि जब उसका बर्थडे होता है तो एक कार में ब्लास्ट होता है। तो अमेरिकन फौजी इस चीज़ का पता करते करते कि भी कार में ब्लास्ट किसने किया, तो Chintu के घर में आते हैं। तो ये दो फौजी होते हैं जब वो इन Chintu के घर पे आते हैं। एक बात जो मुझे इस मूवी की अच्छी लगी कि हम गलतियां कर देते हैं, लेकिन गलतियां करने के बाद ये नहीं कि हम हार मान के बैठ जाएं। गलती कर दी, उससे कुछ सीखा, उससे लड़े हम, वो चीज़ें इसमें दिखाई गई जो मदन अपने परिवार के लिए और अपने लिए वो कर रहा था। हाँ, लास्ट में Chintu का बर्थडे बनता भी है, बट जैसा मैंने सोचा था वैसे नहीं बना था। मतलब ये अच्छी चीज़ है, मुझे अच्छा लगा कि जो जैसे अगर हम जैसा सोचेंगे, अगर वैसा ही कुछ होगा तो इंटरेस्ट कहाँ रह जाएगा मूवी के बारे में। सीरियसली जब मैं ये मूवी देखने बैठा था तो मैंने अपने माइंड सेट ये लेके बैठा था कि यार ये मूवी जो होगी वो कॉमेडी होगी, क्योंकि यार इसके अंदर जैसे Chintu Ka Birthday है, छोटा बच्चा दिखा रखा है, तो ऑब्वियसली हंसाने के पर्पज़ पे बनाई गई होगी। लेकिन जो सोचते हैं यार वैसा उसके बिल्कुल अपोजिट निकलता है। इसमें कॉमेडी का तो कोई सीन ही नहीं है। एक परिवार जो वो इराक में फंसा हुआ है, उनकी कहानी दिखाई गई है, वो जैसे तैसे वो भारत आना चाहते हैं। कई जगह पे तो ये मूवी बहुत ज़्यादा इमोशनल कर देती है, जिसे देख के यार शायद कोई रो भी पड़े। एक नया कॉन्सेप्ट आपको देखने को मिलेगा और आप बेशक इस मूवी को एंजॉय करोगे। बट एक चीज़ मुझे इसमें समझ नहीं आई, आप भारत से हो ये आपको बताने के लिए इस चीज़ का नाम लेना पड़ता है कि कामसूत्रा, इस, इस वर्ड का नाम लेने का क्या इंपॉर्टेंस बनता है? मतलब कि इस लाइन के बिना भी तो काम चल रहा था ना कि आप भारत से हो तो ये बात बोल देते वहाँ पे। बट मुझे नहीं पता कि क्या सोचकर डायरेक्टर या राइटर ने वो चीज़ वहाँ पे लिखी कि मैं भारत से हूँ, you know Kamasutra वहाँ पे, अरे यार उसके बिना भी मतलब वो क्या सोचकर हंसाने के पर्पज़ पे लिखी थी। सीरियसली यार उसे सुनकर कोई हंसी तो आती है नहीं। अब एक्टिंग की बात करें तो सभी कलाकारों ने ज़बरदस्त परफॉर्मेंस दिया है। मेरी तरफ से इस मूवी को मैं देना चाहूँगा 6.5 आउट ऑफ 10 स्टार। अगर आप लोगों ने मूवी देख ली है तो प्लीज़ कमेंट करके मुझे बताना कि आपको ये मूवी कैसी लगी, और जिन्होंने नहीं देखी है तो मैं उन्हें यही कहूँगा कि यार प्लीज़ मूवी देखो यार, अच्छी है, एक नया कॉन्सेप्ट आपको देखने को मिलेगा। ये घिसे पिटे काफ़ी टाइम से जो कचरा जो देख रहे हैं नेटफ्लिक्स पे उससे कुछ हटके बनी है, तो आपका एक माइंड रिलैक्स जरूर कर देगी ये मूवी। खैर बस आज के लिए इतना ही था इस वीडियो में। Thanks for watching this video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।